गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम एशिया महाद्वीप के दो देशों के बारे में अध्ययन करेंगे। जैसा कि हम एशिया महाद्वीप के देशों का अलग-अलग अध्ययन करते आ रहे हैं, एक साथ अध्ययन न करके बारी-बारी से एशियाई देशों का अध्ययन कर रहे हैं और उसकी विशेषताओं को देख रहे हैं। उसी कड़ी में हम आज जापान और चीन का अध्ययन करेंगे। इस वीडियो में मैंने कोई भी ऐसी विशेषता नहीं छोड़ी है जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो। दो तीन बुक्स को पढ़ के मैंने ये टॉपिक तैयार किया है और आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और एग्जाम की दृष्टि से जितनी भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको मैंने लगभग को शामिल किया है। और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो पढ़ने के बाद में, देखने के बाद में अगर आप स्क्रीनशॉट ले लेते हो तो आपका मुझे लगता है कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो देखो शुरू करते हैं। जापान जो है इसको निप्पन देश कहते हैं। इसकी अनेक उपमाएं हैं इस देश की। एक सुंदर और बहुत ही विकसित राष्ट्र है, छोटा सा राष्ट्र है, सागर के बीच में बसा हुआ देश है, लेकिन फिर भी इसने अपनी टेक्नोलॉजी के आधार पर इतना विकास किया है कि दुनिया में इसका नाम चल रहा है जापान, और बड़े-बड़े देशों को चुनौती दे देता है जापान। क्यों दे देता है? क्योंकि इसकी एक ही मजबूती है, वो है टेक्नोलॉजी, और टेक्नोलॉजी के आधार पर इसकी औद्योगिक जो अर्थव्यवस्था है वो बहुत मजबूत है। तो दुनिया में इस देश की जितनी उपमाएं दी गई हैं उतनी अन्य किसी भी देश को उपमाएं नहीं दी गई हैं। ठीक है, तो देखो जापान को निप्पन कहा जाता है, सूर्योदय का देश कहा जाता है, क्योंकि पूर्व से सबसे पहले सूरज किधर दिखाई देता है, पूर्व साइड में दिखाई देता है, और ये एशिया महाद्वीप में पूर्वी साइड का पहला देश है, इसलिए इसको सूर्योदय का देश कहा जाता है। सुकुमार फूलों का देश कहा जाता है जापान को। पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है। ग्रेट ब्रिटेन क्यों कहा जाता है? क्योंकि ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था जो है वो भी उद्योगों पर आधारित है, और सबसे पहले औद्योगिक क्रांति भी यूरोप में हुई थी, और यूरोप में भी ब्रिटेन की औद्योगिक क्रांति ज़्यादा अच्छी रही थी। इसी वजह से पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन यूरो जापान को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ भी अर्थव्यवस्था औद्योगिक आधार पर विकसित हुई है। ठीक है, तो देखो इसमें सागर के बीच में उनचालीस सौ द्वीप हैं, लेकिन मुख्य रूप से बड़े द्वीप जो हैं वो चार हैं और ये इनका मैंने मैप बना रखा है, देख लेना। जापान का सबसे बड़ा मैदान जो है ये बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है, कौन सा है? क्योटो मैदान है। यही जापान की औद्योगिक पेटी है। हर एक लाइन में प्रश्न बन रहा है यहाँ पे, हर एक लाइन में ये हर परीक्षा में प्रश्न पूछे गए हैं। तो देखो चार बड़े द्वीप हैं और चार द्वीपों की ये विशेषताएं हैं। चार बड़े द्वीप हैं, इनमें उत्तर से दक्षिण तक क्रम है। होक्काइडो द्वीप है सबसे उत्तर में है। ये भी पूछ लेता है एग्जाम में कि जापान का सबसे उत्तरी द्वीप कौन सा है। ठीक है, और होक्काइडो और क्योटो के बीच में जो एक जलसंधि है उसके बारे में भी बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है। सुगारू जलसंधि है ये, इधर देखो, है ना। तो उत्तर में जो द्वीप है वो है होक्काइडो, फिर दूसरे नंबर का जो आता है वो है होन्शू द्वीप। ठीक है, होन्शू द्वीप है दूसरा, और तीसरा है शिकोकू द्वीप। ठीक है, चौथा है क्यूशू द्वीप, ये है आपका क्यूशू द्वीप। और सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? होन्शू द्वीप है, ये बीच में रह जाता है और इसके बारे में भी परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है कि जापान का कौन सा द्वीप सबसे बड़ा द्वीप है। तो देखो उत्तर में इसके होक्काइडो द्वीप है और होक्काइडो द्वीप के जस्ट उत्तर में सखालिन द्वीप है। ये है सखालिन द्वीप और ये रूस के अधीन है, रूस के अधिकार क्षेत्र में आता है सखालिन द्वीप। और सखालिन और होक्काइडो के बीच में एक जलसंधि है, इसका भी नाम कई बार पूछा जाता है। ये है लोपेरेज जलसंधि। लापेरेज या लोपेरेज एक ही बात है। ये जलसंधि यहाँ पर है दोनों द्वीपों के बीच में। और ये जो आपको प्रायद्वीप दिखाई दे रहा है ये भी रूस का प्रायद्वीप है और इसका नाम है कमचटका प्रायद्वीप। क्या नाम है इसका? कमचटका प्रायद्वीप, रूस के अधिकार क्षेत्र में है ये भी। ठीक है, इसके कमचटका प्रायद्वीप के दक्षिण में कुरिल द्वीप है।
फिर इसके दक्षिण में कुरिल खाई है, ये प्रशांत महासागर की खाइयाँ हैं, बहुत बार परीक्षा में पूछी जाती है। और ये जो है उत्तर में ये बेरिंग सागर है। बेरिंग सागर एशिया और उत्तरी अमेरिका को अलग करता है। बेरिंग जलसंधि जो है वो दोनों को अलग करती है। बेरिंग जल, बेरिंग सागर के अंदर एलूशियन गर्त है जो प्रशांत महासागर में है। ये भी बहुत बार पूछते हैं, उत्तरी प्रशांत में है एलूशियन गर्त, और कुरिल द्वीप और कुरिल खाई भी उत्तरी प्रशांत महासागर में है। इसके दक्षिण में हम आते हैं तो फिर होक्काइडो द्वीप शुरू होता है जापान का, और जापान का ये द्वीप जो है ये प्रायद्वीप के रूप में ऊपर निकला हुआ है। देखो यहाँ, ये देखो, जो तीन ओर से पानी से घिरा हुआ भूखंड होता है उसको प्रायद्वीप कहते हैं, और ये जापान का सोया प्रायद्वीप है। ठीक है, तो ये भी पूछा जा सकता है आपसे कि सोया प्रायद्वीप किस देश का है, कहाँ पे है। तो ये होक्काइडो द्वीप है जापान का सबसे उत्तरी द्वीप, उसका भाग है सोया प्रायद्वीप, और ये प्रशांत महासागर में है। और रूस के सखालिन द्वीप, जो सखालिन द्वीप है, इसके पास है। ठीक है, फिर ये भी पूछ सकता है कि सोया प्रायद्वीप के पास कौन सी जलसंधि है, तो आप सोया या लापेरोज जलसंधि बता सकते हैं। ठीक है, फिर होक्काइडो में देखो क्या है, मोरोरोन पार्क है, और होक्काइडो से ही होकर एक सुरंग बनाई गई है यहाँ पर दोनों के बीच में, इन दोनों द्वीपों के बीच में, और इस सुरंग से होकर के ही बुलेट ट्रेन जाती है। जापान बुलेट ट्रेन बनाने में अग्रणी देश है, और हमारे देश भारत की पहली जो बुलेट ट्रेन चालू हो रही है वो भी जापान के सहयोग से ही चालू हो रही है, जो बम्बई से गुजरात तक जाएगी। ठीक है, फिर देखो मध्य में आता है होन्शू द्वीप। होन्शू द्वीप में ही टोक्यो है, टोक्यो जापान की राजधानी है। योकोहामा भी इसी द्वीप पर है, नागोया भी इसी द्वीप पर है, ओसाका भी इसी द्वीप पर है। ओसाका जो है जापान का मैनचेस्टर कहलाता है। नागोया है ये जापान का डेट्रॉयट कहलाता है, क्योंकि यहाँ गाड़ियाँ बनती हैं। ओसाका सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध है। तो ये इन देश, ये जो क्षेत्र हैं या स्टेट हैं, इनका शहर हैं, इनके नाम रखे गए हैं। हिरोशिमा जो है ये भी होन्शू द्वीप पर है, और आप लोगों को सबको पता है हिरोशिमा क्यों प्रसिद्ध है, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वार में अमेरिका ने क्या गिराए थे, यहाँ पे परमाणु बम गिराए थे हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर।
ठीक है, तो फिर इसी द्वीप के ऊपर देखो फ्यूजियामा ज्वालामुखी है, जो जापान का सबसे बड़ा ज्वालामुखी पर्वत है फ्यूजियामा, वो भी इसी पर है। और ये जो पर्वत है इसके अंदर जो ज्वालामुखी है वो सुसुप्त प्रकार की ज्वालामुखी है, यानी कि काफ़ी काफ़ी लंबे लंबे समय के अंतराल पर ये क्या करती है, प्रफोस्ट करती है, मतलब उद्गार करती है, है ना। तो ये सुसुप्त प्रकार की ज्वालामुखी है और ज्वालामुखी से ही बना ये पर्वत है फ्यूजियामा, जो जापान का सर्वोच्च पर्वत है। ठीक है, अब देखो इसके दक्षिण में होन्शू द्वीप के दक्षिण से होकर के ही क्यूरोशियो जो गर्म धारा है वो चलती है प्रशांत महासागर में, उत्तर दक्षिण से उत्तर की तरफ चलती है ये इस प्रकार से। और उत्तर से बेरिंग सागर की साइड से आयोशियो ठंडी धारा आएगी और वो यहाँ पर दोनों आपस में टकराती हैं और ठंडी और गर्म धारा के टकराने से क्या होता है कि कोहरा छा जाता है और कोहरा छाने से वहाँ पर क्या होता है, मछली पालन का क्या होता है। हालांकि कोहरा छाने से जहाज़ों के लिए नुकसानदायक रहता है, लेकिन दो धाराएं जब आपस में मिलती हैं तो वहाँ मछली पालन काफ़ी अच्छा होता है। तो जापान के बारे में ये प्रश्न अक्सर पूछा जाता है कि उसके कौन से तट पर मछली पालन अधिक हो रहा है, तो इसके पूर्वी तट के ऊपर क्या होता है, मछली पालन अधिक होता है। और मछली पालन में चीन के बाद में जापान का दूसरा स्थान है और ये इसके लिए वरदान है क्यूरोशियो गर्म धारा और आयोशियो ठंडी धारा, ताकि यहाँ पर मछलियों के लिए उत्तम वातावरण बन जाता है। ठीक है, फिर हम नीचे चलते हैं। शिकोकू द्वीप है, इसको लेके और चीन और जापान के बीच में अक्सर विवाद होता रहता है। विवाद झील है, ये भी होन्शू द्वीप पर है। क्यूशू द्वीप है, सबसे दक्षिण में है और इसी के ऊपर नागासाकी। अब ये चीज़ ध्यान रखने की है कि नागासाकी कौन से द्वीप पर है, तो क्यूशू द्वीप पर है। हिरोशिमा जो है वो कौन से द्वीप पर है, होन्शू द्वीप पर है, जो सबसे बड़ा द्वीप है। ठीक है, क्योटो जो है ये भी इसी द्वीप पर है, कौन से पर, मध्य द्वीप पर है, होन्शू द्वीप पर, जो जापान का औद्योगिक क्षेत्र है, औद्योगिक पेटी है ये एक प्रकार से। ठीक है, अधिकतर उद्योग यहीं पर है मतलब।
ठीक है, इसके उत्तर में, क्यूशू द्वीप के उत्तर में एक जलसंधि है जिसका नाम है सुशीमा जलसंधि। ये किस किस के बीच में है? कोरियाई प्रायद्वीप है ये, ये देखो कोरियाई प्रायद्वीप है, और कोरियाई प्रायद्वीप और क्यूशू द्वीप के बीच में ये जलसंधि है। कई बार परीक्षा में ये भी पूछा गया है। और इसके पूर्व में जो छोटे-छोटे देश हैं, उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया हैं। और ये जो कोरियाई प्रायद्वीप है इसके पास में ही चीन का पीला सागर है। ठीक है, तो ऊपर से जब हम देखते हैं, ऊपर से जब जापान के द्वीपों के उत्तर से अध्ययन शुरू करते हैं तो ओखोस्टक सागर आता है, जो प्रशांत महासागर के ही ये सीमांत सागर हैं। बेरिंग सागर आता है और दोनों के बीच में रूस का कमचटका प्रायद्वीप आता है। फिर कमचटका प्रायद्वीप के दक्षिण में कुरिल द्वीप आता है और कुरिल द्वीप के दक्षिण में कुरिल खाई है। कमचटका प्रायद्वीप के पूर्व में बेरिंग सागर के पास एल्यूशियन गर्त है जो उत्तरी प्रशांत महासागर में। ठीक है, फिर इसके दक्षिण में देखते हैं तो रूस का एक और द्वीप आता है जिसका नाम है सखालिन द्वीप, और सखालिन द्वीप और होक्काइडो द्वीप के बीच में लेपेरोज जलसंधि है। ये जो आपको तिकोना स्थल दिखाई देता है ये जापान का सोया प्रायद्वीप है। और जापान के पूर्व में आयोशियो ठंडी जलधारा उत्तर से दक्षिण की तरफ बहती है। और दूसरे नंबर का जो द्वीप है जापान का वो है होन्शू द्वीप, और तीसरे नंबर का शिकोकू द्वीप, चौथे नंबर का क्यूशू द्वीप। इसी के ऊपर हिरोशिमा है होन्शू द्वीप के ऊपर। ओसाका भी यही है, नागोया भी यही है, योकोहामा भी यही है, टोक्यो की राजधानी भी यही है, क्योटो का मैदान भी यहीं पर है। यानी कि ये कहें कि जापान की जो खास चीज़ें हैं वो होन्शू द्वीप पर है। और इनका क्रम जरूर याद रखना है क्योंकि परीक्षा में क्रम ही पूछ लिया जाता है आजकल। तो ये जापान के बारे में जो ये फैक्ट मैंने लिखे हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक भी फैक्ट छोड़ने लायक नहीं है। चलो अब हम इसके बारे में थोड़ा सा और देख लेते हैं।
देखो गीजा बाजार दे रखा है, विश्व का सबसे बड़ा नगर है ये, औद्योगिक और व्यापारिक केंद्र है जापान का गीजा बाजार, ये भी होन्शू द्वीप पर ही है। जापान संपूर्ण रूप से शीतोष्ण कटिबंध में है, फिर भी यहाँ मानसूनी जलवायु पाई जाती है और उस जलवायु को कहते हैं शीतोष्ण मानसूनी जलवायु। उत्तर से आने वाली ठंडी जलधारा आयोशिया आइशियो और दक्षिण से आने वाली गर्म जलधारा क्यूरियोशियो, दोनों के मिलन स्थल पर मछली उत्पादन होता है जो जापान के लिए वरदान है। मछली उत्पादन में प्रथम स्थान चीन का है, सेकंड स्थान जापान का है। तो ये धाराएं भी बहुत बार परीक्षा में पूछी जाती हैं। अब देखो प्राकृतिक रूप से जापान को एक लंबी तटरेखा मिली है जो सत्ताईस हजार किलोमीटर लंबी है और ये है दंतुरित। दंतुरित का मतलब कटी फटी, ऐसे इस प्रकार से, जिस प्रकार से दांतों की शेप होती है उस प्रकार से। तो ये काफ़ी लंबी है, एक छोटे से देश को देखते हुए काफ़ी लंबी तटरेखा लिए है। भारत इतना लंबा है, लंबा चौड़ा देश है, लेकिन भारत में भी सात हज़ार छः सौ सोलह किलोमीटर की ये तटरेखा बनती है, लेकिन जापान एक छोटा सा राष्ट्र है, इसकी काफ़ी लंबी है। अब देखो खनिज संपदा के रूप में निर्धन देश होते हुए भी, ये प्रश्न बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है, जापान में खनिज बहुत कम है, यानी कि इस दृष्टि से जापान एक निर्धन देश है, फिर भी इतना विकास कैसे हो गया जापान का कि जापान सेकंड अर्थव्यवस्था है दुनिया की अमेरिका के बाद में। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर औद्योगिक विकास बहुत तीव्र गति से हुआ है और औद्योगिक विकास इसकी टेक्नोलॉजी की वजह से हुआ है। ये दुनिया में अपने उद्योगों में बनी वस्तुओं का निर्यात करके एक ऐसी अर्थव्यवस्था बना है, ठीक है। ये इसका मेन कारण है विकास का, उद्योग और उद्योगों में निर्मित वस्तुओं का निर्यात करना ही जापान का विकास का कारण है। कपास का बड़ा आयातक देश है ये, विश्व की 25% कपास अकेला आयात करता है जापान। उद्योगों हेतु कच्चा माल आयात करता है, ये भी परीक्षा में बहुत बार पूछते हैं कि ऐसा कौन सा देश है जो उद्योगों के लिए लगभग समस्त कच्चा माल आयात करता है और फिर भी उसने अपना आर्थिक विकास इतनी तीव्र गति से किया है, तो वो भी जापान ही आएगा। जापान और भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक सहयोगी यूएसए है और जैसा कि भारत ने अपना व्यापारिक सहयोगी पाकिस्तान को बना रखा था, चीन को बना रखा था, आजकल तो पा, पाकिस्तान को तो बाहर कर दिया है उससे। अब देखो चीन के बारे में देखते हैं, चीन की खास खास चीज़ें क्या हैं। चीन के उत्तर पूर्व में एक जुगेरियन घाटी है जो चीन को एशिया से जोड़ती है, यानी कि एशिया जाने का मार्ग है ये, ठीक है। इसके उत्तर में तिएसान श्रेणी है, मंगोलिया का पठार है यहाँ उत्तर में ही इसके, और यहीं पर उत्तर में ही नानशान पठार वो है श्रेणी है, पर्वत श्रेणी है। तकला मकान मरुस्थल है, ये ठंडा मरुस्थल है। ये गोबी का मरुस्थल भी ठंडा मरुस्थल है जो उत्तरी चीन में है। यानी कि चीन का ये जो भाग है उत्तर का, ये शुष्क क्षेत्र है, इतना क्षेत्र शुष्क क्षेत्र है, काफ इसमें कोई खास विकास भी नहीं हुआ है। और फिर विकास हुआ है इसके दक्षिण पूर्वी भाग में, है ना। तो देखो इसके पूर्व में है जापान सागर। अभी हम जापान पढ़ के आए हैं तो जापान इधर ही तो था, यही तो थे। तो इसके पूर्व में जापान सागर है और पूर्व में ही पीला सागर है, पूर्वी चीन सागर है। ये जो पूर्वी चीन सागर है इसी का सीमांत सागर है पीला सागर, और पीला सागर की ही एक खाड़ी है जिसको पोहाई चिल्ह की खाड़ी बोलते हैं, वो ये, ठीक है। तो कई बार नदियों का के बारे में पूछा जाता है, मुहाना पूछा जाता है, तो इसमें कई बार तो दे देता है पूर्वी चीन सागर, कई बार दे देता है पीला सागर, कई बार दे देता है पोहाई चेहली की खाड़ी। तो ये जो हैं ये एक ही चीज़ें हैं, एक ही सागर से जुड़ी हुई हैं, ठीक है। तो देखो इसकी सबसे पूर्वी नदी पूछी जाती है, यानी कि उत्तरी नदी पूछी जाती है। चीन की सबसे उत्तर में बहने वाली नदी ह्वांग हो नदी है जो पोहाई की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। तो पोहाई की खाड़ी का अगर ऑप्शन नहीं दे रखा है, ऑप्शन में नहीं दे रखा, तो फिर आप ढूंढना कि पीला सागर दे रखा है क्या, क्योंकि पीला सागर की ही ये खाड़ी है जो पोहाई की खाड़ी के नाम से प्रसिद्ध है। ये पूछें कि चीन की सबसे उत्तरी नदी कौन सी है उत्तर में बहने वाली, तो ह्वांग हो नदी का नाम आप टिक कर देना। सबसे लंबी नदी कौन सी है? यांगटीसिकांग है, जो एशिया की भी सबसे लंबी नदी है, ये पीला सागर में गिरती है। और फिर है सिकियांग नदी जो दक्षिण पूर्व में बहती है, सबसे छोटी है।
ये यहाँ पर है पूर्वी किनारे पर, और ये जो है ये चीन सागर में गिरती है। और इसके पास में ही है परल नदी, ये भी यहीं चीन सागर में गिरती है। अब देखो ये आप देख रहे हैं हांगकांग और मकाऊ, ये जो दो छोटे-छोटे देश थे इनके ऊपर दूसरे देशों का अधिकार था। हांगकांग पर तो था अमेरिका का और मकाऊ पर पुर्तगाल का अधिकार था, और ये दोनों क्षेत्र चीन ने उनसे ले लिए और अब चीन ने अपना अधिकार इन पर कर लिया। ठीक है, तो ये यहाँ पर हैं पूर्वी तट पर, छोटे-छोटे देश हैं। कई बार मोबाइल खरीदते हैं तो ये सुनने को मिलता है कि ये हांगकांग से बना हुआ है, तो ये हांगकांग यहीं पर है, चीन में ही। ठीक है, यहाँ पर एक ताइवान नाम का देश है, अक्सर पेपर में, अखबारों में, टीवी पे छाया रहता है। क्यों छाया रहता है? क्योंकि चीन की इस पे नज़र है। और इसने क्या कर रखा है ताइवान ने, राष्ट्रवादी चीन बोलते हैं इसको। ये जो चीन है ये जनवादी चीन है, ये राष्ट्रवादी चीन है, और ये चीन का ही द्वीप है, लेकिन इसने अपनी राष्ट्रवादी सरकार बना रखी है और अपनी अलग सत्ता स्थापित कर रखी है। और चीन लगातार इस पे नज़र जमाए बैठा है कि कब मौका मिले और इस पर आक्रमण कर दूं। तो अमेरिका भी अक्सर कहता रहता है कि चीन जब भी इस पे आक्रमण करेगा तो हम भी चीन पे आक्रमण कर देंगे। तो ऐसी बातें चलती रहती हैं इन दो दोनों के बीच में। तो ये था चीन का मैप, और चीन के इधर पश्चिम में भारत का ये है ही। ये जो क्षेत्र है ये तिब्बत का क्षेत्र है, जो दलाई लामा धर्मगुरु है यहाँ का, जो भारत में शरण लिए हुए हैं, और इस पे भी चीन ने कब्जा कर लिया है, अवैध कब्जा कर रखा है मतलब, जबकि ये एक स्वतंत्र राष्ट्र था तिब्बत। चीन देखो मैंने नाम भी ऐसे ही लिख रखा है चीन का, लंबी चोंच कर रखी है इसकी, और ये चीन ये मानो कि लंबी चोंच का ड्रैगन है जो आसपास की ज़मीन को निगलता रहता है। तो पाकिस्तान के साथ मिलके ये जो काराकोरम क्षेत्र है ये भी भारत का इसने छीन लिया है, और यहाँ पर भी भारत इंडो यहाँ पर वो बोलते हैं उस पे भी इसने चीन ने कब्जा कर रखा है, और तिब्बत पर कर ही लिया, और अरुणाचल पर भी इस क्षेत्र में हमेशा ये दावा करता रहता है कि ये हमारी संस्कृति से मिलता है तो मेरा ही है। और चीन के दक्षिण में ये दक्षिणी पूर्वी एशियाई देश हैं ही, ये जो हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। यहाँ पर ये ये जो आप मैप देख रहे हैं ये दक्षिणी पूर्वी एशियाई देशों के वो है। ठीक है, ये चीन सागर है। तो अब चीन के बारे में देखो थोड़ा सा फैक्ट देख लेते हैं। राजधानी है इसकी बीजिंग, और बीजिंग जो है वहाँ पर जलपोत निर्माण होते हैं और वस्त्र उद्योग लगे हुए हैं। दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा पठार तिब्बत में है और तिब्बत पठार है जो ठंडा मरुस्थल है और ये भी आजकल चीन के अधिकार में है। चीन के उत्तर में तकला मकान पठार है जो ठंडा और निर्जन मरुस्थल है। उत्तर में ही गोबी का मरुस्थल है जो ठंडा मरुस्थल है। चीन के बारे में, चीन और मध्य एशिया के बीच में जो घाटी है एक जुगेरियन घाटी जो चीन और एशिया को जोड़ती है, आवागमन रहता है इस घाटी से। ओके, तो ये उत्तर में है चीन के। पामीर की गांठ से इसके क्यूनलुन और तियनसान नानसान पर्वत हैं, तीन पर्वत हैं जो पामीर की गांठ से निकले हैं और चीन में निकलते हैं। लोयस का पठार जो है ये एक मिट्टी का बना हुआ है। लोयस मतलब जब हवाएं बहुत बारीक मिट्टी लेके आती हैं और उसका जमाव कर देती हैं, निक्षेप कर देती हैं, उसको लोयस कहते हैं। और मध्य एशिया से आने वाली हवाएं अपने साथ बारीक मिट्टी लेके आती हैं और चीन के पठार के ऊपर जमा कर देती हैं, निक्षेप कर देती हैं। उस निक्षेप निक्षेपित मिट्टी को ही लोएस का मैदान भी कहते हैं। तो देखो, चीन के पठार पर सर्दियों में मध्य एशिया से चलने वाली पवनों ने रेत से ढक दिया है, इसे ही लोएस का पठार कहा जाता है। ठीक है, बारीक मिट्टी का है ये। यांगटीसिक्यांग जो है चीन की सबसे लंबी नदी है, एशिया की भी यही सबसे लंबी नदी है जो पीला सागर में गिरती है। हंग हो नदी है पो हाई या चिल की खाड़ी में गिरती है जो पीले सागर का ही भाग है। हंग हो सबसे उत्तर में बहने वाली नदी है, इसके जल में पीली मिट्टी होती है, इसीलिए इसको पीली नदी कहा जाता है। दुनिया की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना तीन घाटियों का बांध जिसको कहते हैं वो भी चीन में है। यांगटीसिक्यांग नदी पर हुबेई प्रांत में, ये तो दिखाई नहीं दिया क्या था, विश्व का सबसे बड़ा ऊंचा बांध जांगुम बांध है, ये भी चीन में है जो शांगपो नदी पर है और विद्युत उत्पादन होता है इसमें। वस्त्र उद्योग यांगटीसिक्यांग और हंगहो नदी के किनारे पर विकसित हुआ है चीन में। दक्षिणी चीन में सूती वस्त्र का केंद्र है कैंटन और चीन का सबसे बड़ा सूती वस्त्र उद्योग केंद्र है संघाई जो चीन का मैनचेस्टर कहलाता है। चीन का पिट्सबर्ग अनसान मुकदेन कहलाता है।
पिट्सबर्ग किसे कहते हैं? ये अमेरिका का शहर है और यहाँ पर लोह इस्पात का उत्पादन होता है, इसलिए उसको लौह इस्पात की राजधानी कहते हैं, विश्व की राजधानी, ठीक है। उसी के नाम पर अलग-अलग देशों में जहाँ जहाँ लौह इस्पात का उद्योग होते हैं, अच्छे विकसित होते हैं, वहाँ पर उसका नाम जोड़ दिया जाता है, यानी कि संज्ञा दे दी जाती है, ठीक है। मैनचेस्टर जो है वो ब्रिटेन का है, जहाँ सूती वस्त्र उद्योग काफ़ी विकसित हैं, इसीलिए चीन का जो शहर है उसका नाम ये दे देते हैं मैनचेस्टर। तो संघाई है मैनचेस्टर, जैसे जापान का ओसाका है वैसे ही यहाँ संघाई है, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा शहरी क्षेत्र परल नदी डेल्टा, परल नदी का डेल्टा है। सोने के उत्पादन में चीन प्रथम स्थान पर है। हालांकि भंडार के रूप में साउथ अफ्रीका है, लेकिन यहाँ उत्पादन चीन करता है। सिल्क रोड से जुड़े देशों को एक साथ जोड़ने के लिए इसने गोल्डन सेक्टर फंड स्थापित किया है। वहाँ पर सड़कों का, पुलों का, पत्तनों का विकास कर रहा है। तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था है, पहली अमेरिका है, दूसरी जापान है, ठीक है, तीसरी चीन है। चीन में शामिल किए गए नए भूभाग जो हैं वो दो हैं, हांगकांग जो ब्रिटेन के उपनिवेश था और मकाऊ पुर्तगाल का उपनिवेश था, और इन दोनों से लेके अब चीन ने कब्जा कर लिया है। चीन की मुख्य भूमि से दूर द्वीप हैं, वो है ताइवान और ताइपे इसकी राजधानी है। राष्ट्रवादी चीन कहा जाता है ताइवान को, राष्ट्रवादी चीन, इसकी अपनी राष्ट्रवादी सरकार है। वस्त्र उद्योग यांग टीसीक्यांग और हंगहो नदी के तटों पर होता है। चीन हाउस ग्रीन हाउस गैसों में चीन का प्रथम स्थान है, यानी कि पर्यावरण नुकसान में चीन प्रथम स्थान पर है और दुनिया को हिलाए रखा है कोरोना देके। तो चीन एक ऐसा देश है जो दुनिया के लिए खतरे की घंटी है। ये कुत्ता बिल्ली क्या चमगादड़ तक को नहीं छोड़ते हैं, सब कुछ खा जाते हैं। इंसान नहीं है ये, जानवरों जैसे हैं जो सब कुछ खा जाते हैं, किसी भी चीज़ को नहीं छोड़ते हैं। मक्खी मच्छर को भी खा जाते हैं, कुत्ता बिल्ली को भी खा जाते हैं, चमगादड़ को भी खा जाते हैं। दुनिया को हिला रखा है इन लोगों ने, पता नहीं क्या है ये। और ग्रीन हाउस गैसों में भी प्रथम स्थान पर है ये। चीन की जलवायु जो है वो रूपांतरित मानसून की है, जिस प्रकार से चीन भी रूपांतरित है, रूप बदलता रहता है। भारतीय मानसून से भिन्न है ये रूपांतरित मानसून। गर्मी में वर्षा अधिकतम होती है और प्रशांत महासागर से दक्षिण पश्चिमी मानसून से होती है गर्मियों में वर्षा। दक्षिणी चीन से चीन में पहले होती है, फिर उत्तर में होती है। स्थलीय भागों में चक्रवाती तूफान आते हैं जिनको लिम्फा कहा जाता है।
विश्व में सबसे बड़ा चावल उत्पादक है चीन, फिर भी घरेलू आवश्यकता की पूर्ति नहीं कर पाता है। ये पिछले वीडियो में भी मैंने बता दिया था कि चीन तो भुक्खड़ है, दुनिया में सबसे अधिक चावल उत्पादन करके भी अपनी जनता का पेट नहीं भर सकता। तो जनता भी थोड़ी है, जनतो है कोई, इतनी भयंकर जनसंख्या भर रखी है इसने। उत्पादन किस किस चीज़ का होता है देखो अब, यांग टीसी क्यांग सिक्यांग और रेड बेसिन में चावल का उत्पादन होता है। सूती वस्त्र, रेशमी वस्त्र उत्पादन में फर्स्ट है, गेहूं के उत्पादन में फर्स्ट है, तंबाकू के उत्पादन में फर्स्ट है, कपास के उत्पादन में फर्स्ट है, चाय के उत्पादन में भारत के बाद में दूसरे स्थान पर है और मक्का के उत्पादन में अमेरिका के बाद में दूसरे स्थान पर है। तो ये।